झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए 30 अक्टूबर को नामांकन वापस लेने की अंतिम तारीख है। नामांकन वापस लेने से पहले कई प्रत्याशियों का नामांकन रद्द हो रहा है। गौरतलब है कि स्क्रूटनी के दौरान कई मानकों पर नामांकन पर्चा की जांच की गई, जिस नामांकन पर्चा में त्रुटि मिली उनको रद्द कर दिया गया। स्क्रूटनी के बाद प्रत्याशियों की अंतिम सूची जारी कर दी गई है। गौरतलब है कि jairam mahato की पार्टी झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा यानी JLKM के भी कई प्रत्याशियों का नामांकन रद्द कर दिया गया। इस वीडियो स्टोरी में जानेंगे कि आखिर किन वजहों से jairam mahato के उम्मीदवारों का नामांकन रद्द किया गया। साथ ही यह भी जानेंगे कि उनकी संख्या कितनी है। JLKM के कोडरमा विधानसभा सीट से प्रत्याशी Manoj Yadav का नामांकन रद्द किया गया। कहा जा रहा है कि तकनीकी दिक्कतों की वजह से नामांकन रद्द हुआ है। इसे लेकर Manoj Yadav ने सोशल मीडिया के जरिए सफाई देते हुए कहा कि उनका nomination रद्द कर दिया गया है। इतना ही नहीं, Manoj Yadav ने कहा कि साजिश के तहत उनका नामांकन रद्द किया गया है। Manoj Yadav ने कहा कि वे कोडरमा सीट से चुनाव नहीं लड़ना चाहते थे। उनकी पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष jairam mahato से अनबन भी थी, बावजूद उनको टिकट दिया गया। उनका तर्क है कि JLKM का नाम राजनीतिक पार्टी के रूप में रजिस्टर्ड नहीं है, इसी वजह से उनसे नामांकन पर्चा दाखिल करने में चूक हो गई और उनका नामांकन रद्द कर दिया गया। जमशेदपुर पश्चिमी से JLKM प्रत्याशी तपन महतो और बहरागोड़ा से दिनेश महतो का नामांकन भी रद्द किया गया है। कहा जा रहा है कि तकनीकी खामियों की वजह से नामांकन रद्द किया गया। बहरहाल जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा क्षेत्र में छह और जमशेदपुर पश्चिमी में चार प्रत्याशियों के नामांकन रद्द किए गए हैं। जमशेदपुर पश्चिमी में नीतू कुमारी, JLKM के तपन महतो और बच्चे लाल भगत का नामांकन रद्द किया गया। इसके अलावा समाजवादी पार्टी के डॉक्टर ओपी आनंद का नामांकन भी रद्द किया गया है। जमशेदपुर पूर्वी में पत्रकार और निर्दलीय उम्मीदवार प्रीतम भाटिया सहित छह उम्मीदवारों का नामांकन रद्द हुआ है, जिनमें JLKM के भागीरथ हांसदा, निर्दलीय बबलू टोपो का नाम शामिल है। घाटशिला में एक अन्य प्रत्याशी भरतारण महली का नामांकन भी रद्द हुआ है। अब सवाल है कि स्क्रूटनी के दौरान ऐसा क्या होता है जिससे प्रत्याशियों का नामांकन रद्द हो जाता है। दरअसल नामांकन पत्र भरते समय हर उम्मीदवार को एक एफिडेविट भी देना होता है। इसमें अपने आय व्यय की जानकारी सार्वजनिक करनी होती है, शैक्षणिक योग्यता की जानकारी देनी होती है, पासपोर्ट साइज की photo, Aadhaar card, PAN card, मूल निवास और जाति प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी साथ लगानी होती है। इसके अलावा उम्मीदवार को नामांकन पत्र में ही अपनी चल अचल संपत्ति जैसे गहने और जमीन कर्ज की जानकारी देनी होती है। शादीशुदा है तो पत्नी और अगर बच्चे हैं तो उनकी भी आय व्यय, जेवर, जमीन और कर्ज आदि की हर एक जानकारी देनी पड़ती है। उम्मीदवारों और उसकी पत्नी बच्चों के पास हथियार, आपराधिक मामले के बारे में बताना होता है। कोर्ट में कोई केस चल रहा है और या किसी केस में सजा हुई है तो इसकी जानकारी शपथ पत्र के जरिए ही देनी पड़ती है। ये तो हो गई नामांकन पत्र भरने की प्रक्रिया की बात। अब हम आते हैं नामांकन पत्रों की जांच कैसे होती है।
एक बार नामांकन पर्चा दाखिल कर दिया जाता है तो चुनाव आयोग उम्मीदवारों के सभी दस्तावेज की जांच करता है। इसमें दी गई हर जानकारी की बारीकी से पड़ताल होती है। नामांकन के बाद चुनाव आयोग की तरफ से तय तारीख तक प्रत्याशी चुनाव से अपना नाम वापस भी ले सकता है। चुनाव आयोग का कहना है कि नामांकन पत्र को ठीक ढंग से भरा जाना चाहिए। इसमें कुछ भी गलती निकलती है तो ऐसे नामांकन पत्र अवैध माना जाता है। इसमें कुछ भी गलती निकलती है तो ऐसे में नामांकन पत्र अवैध माना जाता है और उम्मीदवारी निरस्त कर दी जाती है। साथ ही नामांकन पत्र के साथ लगाए गए दूसरे दस्तावेज भी सही होनी चाहिए। उनमें दी गई जानकारी अगर संदिग्ध या गलत लगती है तो भी चुनाव आयोग उम्मीदवारी निरस्त कर देती है। माने ये कि एक छोटी सी गलती और प्रत्याशी का नामांकन रद्द कर दिया जाता है। आपको हमारी यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप देख रहे थे The Fourth Pillar और हमारा नाम है श्रेया रतन। बहुत बहुत शुक्रिया।
पापा, हमारा घर कितना सुंदर है। क्या हमारा घर हमेशा ऐसा ही सुंदर रहेगा?
हाँ बेटा, ये घर हमेशा ही सुंदर और मजबूत रहेगा क्योंकि हमारा घर बना है टफकॉन XT TMT rebar से।
जैसे ये सब फेस्टिवल्स हमारी संस्कृति को मजबूत बनाते हैं, वैसे ही टफकॉन का टीएमटी बार हमारे घर को मजबूत बनाता है।
जगमगाते रोशन दियों के साथ आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं।